सो now Bajaj Hindustan और कल देर शाम यहाँ पर न्यूज़ आ रही थी और sbi ने यहाँ पर यहाँ पर इंसॉल्वेंसी की प्रोसीडिंग है वो यहाँ पर शुरू कर दी है। NCLT में केस दर्ज हो चुका है और यहाँ पर शेयर जो है वो क्रैश हो चुका है। तो अभी NCLT में जाने के बाद क्या क्या यहाँ पर चीज़ें आती हैं ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि बहुत पहले जब हमने लास्ट वाली जब हमने बात करी थी कि ये एनपीए में इस company को डाल दिया है, तो अभी NCLT में वो क्या ऑप्शंस हैं जिसमें company अपने आप को बचा सकती है उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। क्योंकि यहाँ पर जो है हमें ये तो पता था या तो आएगा या तो जाएगा, company के अंदर यही होना है, स्टॉक के अंदर यही होना है। अब कोई फंडामेंटल काम नहीं करेगा, कोई टेक्निकल काम नहीं करेगा, भूल जाइए यहाँ पर अब सिर्फ और सिर्फ ये केस ही कुछ करेगा बस। अगर केस और बिगड़ता है स्टॉक क्रैश हो जाएगा, यहाँ पर किसी को कोई मिलना नहीं है, बच जाती है company, then यहाँ पर स्टॉक हिट। और स्टॉक बजाज हिंदुस्तान का 15% से ज्यादा का क्रैश हो चुका है। इवन यहाँ पर लोअर सर्किट की ओर बढ़ रहे हैं, लेकिन अगर आप बाकी स्टॉक्स देखें, त्रिवेणी और श्री रेणुका, धामपुर, EID पैरी, इन सबके शेयर प्राइस में ऐसा कोई गिरावट हमको देखने को नहीं मिला है। लेकिन मैं आपको बता दूं, अगर बजाज हिंदुस्तान अपने आप को नहीं बचा पाती है और इंसॉल्वेंसी में अगर ये गए खत्म, तो यहाँ पर इन company पर एक बड़ा बुरा इंपैक्ट भी पड़ेगा। लेकिन इन लोग को साफ सी बात है एक फ़ायदा भी रहेगा, क्योंकि यहाँ पर जो है एक कॉम्पिटिटर इनका घटने वाला है। कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं कि इस company को बचाया भी जा सकता है, अगर कोई इसको बचाने के लिए आता है तो ही बजाज हिंदुस्तान यहाँ पर बच सकती है। कोई बड़ा यहाँ पर जो बिजनेसमैन है या कोई अगर इसमें पैसे डालता है तो ही यहाँ पर जो है बच सकती है। इन केस इन शॉर्ट यहाँ पर आपकी company बिक भी सकती है। और कल देर शाम यहाँ पर जो है 12 घंटे पहले यहाँ पर जो है कार्रवाई की खबर आ गई थी। sbi ने स्टार्ट कर दी, कर दी है insolvency process against sugar firm Bajaj Hindustan at NCLT। तो देखिए, पहले तो आप इस NCLT को समझने से पहले और क्या-क्या चीज़ें हैं जो इस company को बचा सकती हैं, उससे पहले आप ये देख लीजिए शेयर पर कितना बड़ा इंपैक्ट है। 1 करोड़ से ऊपर का वॉल्यूम हो चुका है सुबह सुबह 10 बजे से पहले ही। तो वाकई में स्टॉक नीजर के रिएक्शन हमको देखने को मिला है और खबर ही ऐसी है, इंसॉल्वेंसी किसी को पसंद नहीं है, NCLT में जाना किसी को भी पसंद नहीं है। तो अभी NCLT national court of law tribunal में क्या होता है, जब company दिवालिया घोषित होती है तो यहाँ पर जाती है, ये NCLT में अपने आप को दिवालिया घोषित करती है और उसके ऊपर फिर कार्रवाई चलती है और company दिवालिया घोषित कर दी जाती है अगर सारी रिपोर्ट्स जो है वो ठीक है कि हाँ भाई company के अंदर वाकई में प्रॉब्लम है, अब ये और नहीं चला सकते, इन्हें दिवालिया घोषित कर दो। तो अभी यहाँ पर NCLT में क्या-क्या चीज़ें हैं, sbi क्या करेगा, sbi अपनी रकम को वसूल करने के लिए लोन यहाँ पर जो है वसूल यहाँ पर वसूल करने के लिए एक ही चीज़ करेगा, वो है इनके असेट्स। असेट्स जो है ना वो बेच देगा, बेच देगा, बिकवाएगा, जो कुछ भी है। SBI को देखकर यहाँ पर बाकी बैंक्स भी आने वाली हैं क्योंकि उनका भी पैसा फंसा हुआ है। इवन यहाँ पर सरकारी बैंक्स अगर आप देखें तो छड़ी लगी हुई है, IDBI, YDBI, यहाँ पर हर एक बैंक का नाम इसके साथ अगर हम कहें तो जुड़ा हुआ है बजाज हिंदुस्तान के साथ। तो इसको SBI को देखकर ना वो बैंक्स भी आने वाले। तो नेगेटिव, नेगेटिव और नेगेटिव ही है सब कुछ यहाँ पर इसके अंदर। तो भगवान ही मालिक है। अब यहाँ पर बजाज हिंदुस्तान को क्या चीज़ें बचा सकते हैं, या तो इनके मालिक जो हैं, जो कि मैंने पहले ही हमने बात करी थी, मैनेजमेंट या तो चेंज हो जाए या फिर कुछ नहीं हो सकता। तो अभी ना अगर ये कंपनी दूसरा कोई खरीदार मिलता है, पहली कंडीशन, और अगर डीलिस्ट कराते हैं तो वो प्राइस क्या रहेगा वो रहना चाहिए, वो प्राइस कंपनी ही तय करेगी, आप तय नहीं करेंगे, ठीक है ना। तो अभी यहाँ पर, और मैं आपको बता दूं वो प्राइस ना कुछ ज़्यादा हैवी नहीं होता है। ज़्यादातर कंपनियां जब बिकती हैं तो वो प्राइस ना कुछ भी हो वो एक रुपए पर भी डीलिस्ट करा देती हैं, एक रुपए पर, जी हाँ बिल्कुल, यहाँ पर एक रुपए पर भी डीलिस्ट करा देती हैं। शायद DHFL में यही हुआ है, कुछ प्राइस का जो लेना देना था वो कुछ चवन्नी या एक रुपए के आसपास ही था, ऐसा सुनने में आया था। तो अभी वो चीज़ छोड़ दीजिए, इस पहली कंडीशन ना ये पता नहीं ये होगी या नहीं होगी, कोई खरीदार आता है या नहीं आता है ये नहीं पता, लेकिन NCLT यहाँ पर ये लंबा केस खींचने वाला है, तो आप इसके लिए तैयार रहिए। और तब तक स्टॉक में भारी मूवमेंट, उतार चढ़ाव हमको देखने को मिल सकता है पर रिपोर्ट, यहाँ पर जो जितनी भी रिपोर्ट आएंगी उसके चलते। दूसरी यहाँ पर यह है, कंपनी अपनी तरफ से अगर ना अपने असेट्स बेचकर अगर इनका पैसा चुका दे, माफ कीजिएगा, अगर अपने असेट्स बेचकर इनका पैसा चुका दे तो दूसरी कंडीशन में बच जाएगी। तीसरी कंडीशन कुछ भी नहीं है, यही दो ऑप्शन है, या तो असेट्स बेचिए और बैंक का पैसा चुकाइए। बैंक को कोई अपनी तरफ से कुछ भी लेना देना नहीं होता है, वो बिल्कुल निर्दयी है, वो बिल्कुल भी रहम नहीं करेंगी। साफ सी बात है, आपके असेट, आपकी कंपनी बंद हो जाए, उन्हें कोई लेना देना नहीं है, उनको अपना पैसा वापस चाहिए। चाहे आप असेट्स बेचिए, घर बेचिए, गाड़ी बेचो, कुछ भी ए टू जेड आपको बेचना ही है इस कंडीशन में। तो इससे वो रिकवरी कर लेंगे अपने लोन की। तो अभी ना ये सारी चीजें, मामला बहुत खराब हो चुका है। ज्यादातर जो रिस्क ले सकता है, हैवी रिस्क टेकर है, वही यहां पर जो है अपनी रख सकते हैं पोजीशन।
नए बंदा यहाँ पर घुसने की कोशिश ना करे, आग से आप खेलेंगे ये समझ के चलिएगा। तो अभी ना बिल्कुल केस बिगड़ चुका है, ना कोई शेयर प्राइस में कोई टेक्निकल, ना कोई फंडामेंटल, कुछ भी काम नहीं आने वाला, सब कुछ खत्म। यहाँ पर जो आपका रिजल्ट्स हैं वो भी आप देख लो, ईयर ऑन ईयर पंद्रह सौ उनतीस पॉइंट बानवे करोड़, ये ईयर ऑन ईयर क्वार्टर पे तो अच्छा है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये घट गया 1621 करोड़ से घटकर 1529। और कंपनी सबसे बड़ी बात, ये एक प्रॉब्लम नहीं है नेट सेल, प्रॉब्लम इनकी नेट प्रॉफिट ये बिल्कुल डाउन, नेट प्रॉफिट यानी कि लास्ट में ये लॉस इसमें आ चुके हैं, लॉस लॉस और लॉस। हम जब भी होप रखते हैं इसके प्रॉफिट में आने की, ये लॉस। तो अभी कुछ भी काम नहीं करेगा, फंडामेंटल टेक्निकल कोई कोई काम नहीं आने वाला, आप तैयार रहो। ये मामला बहुत लंबा खींचने वाला है। अगर कोई इसका शेयर होल्डर है या शेयर रखता है तो ये न, ये ना ये आपका मामला same to same Future Group की तरह है। ये NCLT में जो केसेस चल रहे हैं ये सेम टू सेम ऐसे ही चलने वाला है। तो आप तैयार रहिए, अब कंपनी के ऊपर है वो क्या करती है, उनकी तरफ से क्या रिपोर्ट आती है, ये इंपॉर्टेंट है। तो उम्मीद है आपको बात समझ में आ गई होगी। अगर आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन है या कुछ और शेयर करना चाहते हैं या मैंने कुछ गलत बताया उसमें, तो प्लीज़ करेक्ट करिएगा कमेंट सेक्शन में, ताकि और लोगों की मदद हो और मैं भी यहाँ पर जो है कुछ सीखने को मिल जाए। तो अगर आपकी इस वीडियो में कोई प्रॉब्लम है, कुछ पूछना है, कुछ बताना, कुछ कहना है, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और आप दीजिए मुझे इजाज़त। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।